नमस्कार स्वागत हैं आपका विंधिया टाइम्स में मैं हूँ आपके साथ स्वाती मौगंज जिला अंतरगत आने वाले कस्तूर्वा गांधी छात्रावास नई गड़ी हुए 24 घंटे के अंदर दरजन भर से अधिक छात्राओं की तबियत बिगड़ चुकी है लेकिन छात्रावास के जिम्मेदारों का ध्यान इस ओर नहीं गया बताया क्या है कि आज शनिवार की सुबह एक छात्रा सुधा साकेत पिता रगुवीर साकेत उम्ब्र 18 वर्स निवासी ग्राम चिल्ली की हालत काफी बिगड़ गई जिसकी सूचना छात्रावास के जिम्मेदारों द्वारा परिजनों को दी गई परिजनों द्वारा गंभीर हालत में छात्रा को सामुदाइक स्वास्त केंडर नईगड़ी में भरती कराया किया है जिसका उक्चार जारी है, यहां सबसे बड़ा सवाल यह उठता है कि आखिर किन कारणों की चलते, छात्रावासी छात्राई बीमार हो रही है, आज सुबह जिस बालिका की तबियत ज्यादा विगड़ने के कारण अस्पताल में भरती कराया किया है, उसे आखिर छात्रावास की जिम्मेदार अस्पताल लेकर क्यों नहीं गए, कुछ इस तरह के सवाल कहीं न कहीं छात्रावास प्रबंधन पर सवाल या निशान लगाते हैं, वहीं छात्रावास की माने तो छात्रावास की जिम्मेदार कभी कभार ही होस्टल में आते हैं, और फिर अपने कमरे में च चले जाते हैं यहां क्या हो रहा है क्या परिस्थितियां है इस ओर देखने वाला कोई नहीं है इतना ही नहीं छात्राओं के स्वास्त संबंधी जानकारी भी परिजनों को देना जिम्मेदार उचित नहीं समझते छात्रा वास में रहने वाली छात्राइं आए दिन बिमार हो जिम्मेदार अमला अपनी जिम्मेदारी भूल चुका है। क्या सब सुन्दाम लिखते हैं फिर से बता दीजेगों हमारा नाम है बच्ची का नाम क्या है रंजना है आपका भी है क्या घटना घटित हुई हमारी बच्ची को कल जारा बजे रात इनको तबियत खराप हो गई है आश्टर में पड़ती है लेकिन लोग हमको सूचना नहीं बताई है हम क्या करें हमारी लड़की को तबियत बहुत खराप है यहां वेबस्ता कोई नहीं होती है आपको जानकारी आज सुबह मिली आज सुबह है दूसरा आदमी कोई लेकि गया था अपनी बच्ची को यहां हाश्टल से थो हमारे बच्ची के धर्म पहुंचाया तो सब्सक्राइब करें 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 बोले कि ले जाओ वहां पर नई गड़ी ले जाओ वहां लेके आए गंभीर अस्तवा ही लेकिया है क्या सुम नाम लिखने में एक बता दें रगभीर साकेथ जरांचिल बच्ची का क्या नाम है सुधा साकेथ